जय हिंद दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ मेडिकल फिट कैंडिडेट्स के लिए ही है। बहुत सारे भाई इंस्टाग्राम पर और हमारे वीडियोस के नीचे भी कमेंट्स कर रहे हैं कि भाई जो रिजेक्ट लेटर आ रहे हैं वो क्या अभी मेडिकल फिट कैंडिडेट्स को भी आ सकते हैं क्या, री मेडिकल वालों को तो मिल ही रहे हैं। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था और मुझे लगा कि आप सबको इस बारे में जानकारी देनी चाहिए। तो मैं स्पेशली आप ही लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। आपकी तरह मैं भी मेडिकल फिट हूँ और अभी आपके मन में सिर्फ एक ही बात आ रही होगी कि यार हमारी Final Merit list आ जाए और हमें ज्वाइनिंग मिल जाए और बस हम अपना सपना जो है साकार होते हुए देखें। हर कोई इसी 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 बात की रट लगा रहा है, कमेंट्स में यही बातें पूछ रहे हैं कि भाई Final Merit list कब आएगी, ज्वाइनिंग लेटर कब आएगा। और सिर्फ ये कमेंट सिर्फ मेडिकल फिट कैंडिडेट्स ही करते हैं, ठीक है। री मेडिकल वाले नहीं बोलते, री मेडिकल वाले सिर्फ यही पूछते हैं कि हमारा री मेडिकल कब शुरू होगा, एडमिट कार्ड कब आएंगे। लेकिन मेडिकल फिट कैंडिडेट क्या बोलते हैं कि Final Merit list कब आएगी, ज्वाइनिंग लेटर कब आएगा। और ये बीच में ही एक प्रॉब्लम हो गया है जो कि रिजेक्ट स्लिप आ रही है, ठीक है, उनको लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। तो मैं आपको बता दूं, देखिए तेरह फरवरी को जैसे मेडिकल ख़त्म हो गया था उसके बाद एडिश जो भी कैंडिडेट्स के डॉक्यूमेंट्स डोजर चेक करना शुरू हुआ था, राइट। तो डोजर जैसे ही चेक होने शुरू हुए थे उसके बाद जिनके भी डॉक्यूमेंट्स में कुछ प्रॉब्लम हो रही थी तो उनके रिजेक्ट लेटर भेज रहे थे उनके एड्रेस पर, तो वो लेटर आने शुरू हो गए थे, ठीक है। तो जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यही था कि जो मेडिकल फिट है उनके रिजेक्ट लेटर अभी आ सकते हैं कि नहीं। तो इसका आंसर मैं देता हूँ नहीं, अभी नहीं आएंगे, क्योंकि देखो डॉक्यूमेंट्स ऑलरेडी सबके चेकअप हो गए हैं। जितने भी डॉक्यूमेंट्स चेक करने थे सीआरपीएफ को और एसएससी को, उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट चेक कर लिए हैं और आपको लेटर भी भेज दिए। एसएससी और सीआरपीएफ आपके री मेडिकल करवाने वाले थे, ठीक है। जो कैंडिडेट्स को री मेडिकल मिला था उनका 24 मार्च से री मेडिकल शुरू होने वाला था। आपने बहुत सारी वेबसाइट में देख लिया होगा और नोटिफिकेशन वगैरह जारी हुए थे जिसमें बताया गया था कि 24 मार्च से लेकर कुछ 30 अप्रैल तक री मेडिकल शुरू होने वाला था, राइट। इसका मतलब ये है कि डॉक्यूमेंट्स ऑलरेडी चेक हो गए हैं सबके, और जो मेडिकल फिट थे उनके, और जो भी डॉक्यूमेंट्स में कुछ प्रॉब्लम हुई है उन लोगों के, उनके जो रिजेक्ट लेटर थे उनको भेज दिए उनके एड्रेस पर और वो मिल भी गए, ठीक है। और 24 मार्च बहुत मतलब बहुत दूर था, तभी लेटर आने शुरू हो गए थे, राइट। 10-12 मार्च था तभी लेटर आने बंद हो गया था, ठीक है। मुझे बहुत सारे भाइयों को आए थे लेकिन पहले आए थे, राइट। तो अभी बहुत ज़्यादा देर हो गई है, ठीक है। जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आज 23 मार्च है, ठीक है। आज बहुत दिन हो गए और 24 मार्च से री मेडिकल शुरू होने वाला था, लेकिन वो पोस्टपोन हो गया कोरोना वायरस वगैरह की वजह से। लेकिन जो भी री मेडिकल मिला है उनके लेटर आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उनका कुछ प्रॉब्लम अभी भी बाकी है, ठीक है। उनका Remedical होना है, उनके डॉक्यूमेंट चेकिंग होना है, उनका सब प्रोसेस अभी बाकी है, इस कारण से उनको लेटर आ सकता है Remedical वालों को। लेकिन जो ऑलरेडी मेडिकल फिट है उनके डॉक्यूमेंट चेक हो चुके हैं और उनके जो रिजेक्ट लेटर थे वो भी भेज, भेजे गए हैं और वो कैंडिडेट्स को मिल भी गए हैं। अभी किसी को भी रिजेक्ट लेटर नहीं आने वाला है और किसी को भी अभी जो मेडिकल फिट है उनको डरने की कोई बात नहीं है। अब आपको कोई लेटर वगैरह नहीं आएगा। अभी देखो जो Final Merit list है, ज्वाइनिंग लेटर है, उसका आंसर भी आपको इस वीडियो में दे देता हूँ। अभी सीआरपीएफ के ऑफिस में और एसएससी के ऑफिस में कोई भी बंदा ढंग से काम ही नहीं कर रहा है, क्योंकि कोरोना वायरस को लेकर सबको एकदम हाई अलर्ट कर दिया है। और मतलब देखो महाराष्ट्र में तो 144 धारा लागू हो गई है, जिसके कारण पांच बंदे एक जगह पर बैठ नहीं सकते, खड़े नहीं रह सकते, राइट। तो देखो अभी 31 मार्च के बाद ही कुछ डिसीजन लेते हैं, गवर्नमेंट लेगी और उसके बाद ही कुछ बता सकता हूँ, ठीक है। अभी मुझे भी खुद पता नहीं कि जो ये कोरोना वायरस की जो प्रॉब्लम ये कब सॉल्व होती है, उसके बाद ही कुछ हो सकता है दोस्तों, ठीक है। तो आप थोड़ा पेशेंस बना के रखिए, जैसे ही ये प्रॉब्लम का कुछ सोल्यूशन निकलता है उसके बाद अपना गवर्नमेंट है वो अपने कामों में लग जाएगी और फिर हमारी जो भर्ती प्रोसेस है वो भी आगे बढ़ जाएगी, ठीक है। सिर्फ SSC GD ही नहीं, ऑल ओवर इंडिया की जितनी भी भर्तियाँ थी सबको पोस्टपोन कर दिया गया है। किसी का एग्ज़ाम होने वाला था, किसी का रिटर्न होने वाला था, किसी का फिजिकल होने वाला था, लेकिन सबका पोस्टपोन हो गया है, ठीक है। सिर्फ SSC GD का ही नहीं हुआ है। आप थोड़ा सा पेशेंस रखो, ठीक है। SSC GD का भी Final Merit list आ जाएगा, ज्वाइनिंग लेटर भी आ जाएगा और तो Remedical भी शुरू हो जाएगा। एडिशनल कैंडिडेट का मेडिकल जो होने वाला था 26 तारीख को वो भी पोस्टपोन हो गया है। सब कुछ पोस्टपोन ही हो गया है, ठीक है। इससे रिलेटेड और भी कुछ जानकारी आती है, नोटिफिकेशन आती है, मैं पल पल की जानकारी आपको रिपीट करूँगा, चाहे एक बार नहीं दस बार आए मैं, लेकिन आपको बताऊँगा, हंड्रेड परसेंट बताऊँगा। कुछ भी जानकारी मुझे मिलती है मैं आपको हंड्रेड परसेंट बताऊँगा। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि जो मेडिकल फिट है उनको अभी रिजेक्ट लेटर आएंगे कि नहीं, तो इसका आंसर है नहीं, अभी नहीं आएंगे, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ जो Remedical कैंडिडेट है उनको आ सकता है, क्योंकि उनका प्रोसेस होना अभी बाकी है, बहुत सारा प्रोसेस उनका होना अभी बाकी है, क्योंकि उनके Remedical होगा, फिर उनके डॉक्यूमेंट्स डोजर चेक होंगे, फिर उनको लेटर आएंगे, राइट। उनके डॉक्यूमेंट्स भी अभी चेक नहीं हुए, इस कारण से उनके आ सकते हैं। और उनके Remedical के भी जो डॉक्यूमेंट्स है वो भी चेकिंग हुए हैं और मतलब उनके एडमिट कार्ड वगैरह आने आने थे, लेकिन वो भी नहीं आए। क्या कारण है आप सबको पता है, लेकिन उनके आ सकते हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इस कारण से मैंने आपको ये छोटी सी वीडियो बना दी। आपको कैसे लगी कमेंट्स में ज़रूर मुझे बताना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आपको SSC GD के पल पल की जानकारी दूंगा। और आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।